हेलो फ्रेंड्स, बीएससी की स्पेशल क्लास में आप सभी लोगों का एक बार फिर से मोस्ट welcome है। My name is Ashish Giri और आज की इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे BSc 3rd year botany का फर्स्ट सेमेस्टर है plant resource utilisation, palynology and biostatistics. दोस्तों, इस सेमेस्टर से फर्स्ट यूनिट का फर्स्ट चैप्टर है centre of diversity and centre of origin, जिसके अंदर हम डोमेस्टिकेशन एंड Plant Introduction के टॉपिक भी पढ़ते हैं। तो इसके अंदर ऑलरेडी मैं डिस्कस कर चुका हूं सेंटर ऑफ ओरिजिन के बारे में, डोमेस्टिकेशन के बारे में। आज के इस वीडियो के अंदर हम कंप्लीट करेंगे Plant Introduction। Plant Introduction क्या होता है, कितने टाइप्स का होता है, Plant Introduction का प्रोसीजर क्या होता है, मेरिट एंड डीमेरिट पॉइंट्स को भी हम कवर करेंगे। यानी कि Plant Introduction से रिलेटेड जितने भी टॉपिक्स है वो हम इस वीडियो के अंदर कंप्लीट करेंगे। दोस्तों, यदि आपने हमारा टेलीग्राम चैनल जो कि Bio Book Tag के नाम से बना हुआ है, अगर आपने ज्वाइन नहीं किया है तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। और इसके अलावा आप हमारा Bio Book Tag application भी डाउनलोड कर सकते हैं, जहां पर आपको पीडीएफ के फॉर्म में नोट्स भी मिल जाएंगे। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, हेडिंग डाल लीजिए Plant Introduction. आज की इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे Plant Introduction क्या होता है, कितने टाइप्स का होता है, इंडिया में Plant Introduction की एजेंसी क्या है, Plant Introduction का प्रोसीजर क्या होता है, जो कि एक मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। और फाइनली हम डिस्कस करेंगे Plant Introduction के मेरिट एंड डीमेरिट पॉइंट को। तो आइए समझते हैं सबसे पहले कि Plant Introduction क्या है। तो अगर एक मिनट के लिए डेफिनेशन को स्किप करें और इसको प्रैक्टिकली समझने की कोशिश करें, जैसा कि आप लोग जानते हैं पिछली वीडियो के अंदर मैंने कवर किया था डोमेस्टिकेशन क्या होता है, सेंटर ऑफ ओरिजिन का टॉपिक मैं डिस्कस कर चुका हूं। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो सबसे पहले आप उस वीडियो को कवर कर लीजिए, ताकि ये वीडियो भी आपको आसानी से समझ में आ जाए कि इसमें मैं क्या पढ़ाने वाला हूँ। ठीक है, तो centre of origin and domestication का टॉपिक जितने भी स्टूडेंट ने कवर किया है उसको अच्छी तरह से पता है कि आज के समय में जितने भी इंडिया में क्रॉप्स प्लांट है जिनका भारी मात्रा में प्रोडक्शन हो रहा है, वो उनका जो सेंटर ऑफ ओरिजिन है वो अलग है। ठीक है, वेविलोव ने जो 8 सेंटर ऑफ ओरिजिन डिफाइन किए थे, जैसा कि मैंने आपको बताया था, यानी उसके अकॉर्डिंग आज के समय में जितने भी क्रॉप्स प्लांट हम यूज़ कर रहे हैं, जितनी भी वैरायटीज़ हम यूज़ कर रहे हैं, उसका सेंटर ऑफ ओरिजिन अलग है। यानी उसका जो नेचुरल प्लेस है जहाँ पर वो प्राकृतिक रूप से उगा, उगा वो पौधा, वो, वो उसका सेंटर अलग-अलग जगह है, अलग-अलग कंट्रीज़ में है। जैसे फॉर एग्जांपल हमारे देश में आज सेब, मक्का, आलू, मूंगफली, मिर्च, तिल या अरहर, ज्वार, पपीता, अनानास या काजू या, अ, चाय पत्ती या मतलब जितनी भी ये जो वैरायटीज़ हैं, जितने भी ये फ्रूट्स वगैरह हैं, ये सब इंडिया में नहीं थे। अलग-अलग सेंटर ऑफ ओरिजिन पर अलग-अलग जो फ्रूट्स वगैरह थे। लेकिन फिर धीरे-धीरे क्या हुआ, इंडिया पे हमें अच्छी तरह से पता है कि इंडिया को लगातार गुलाम बनाते रहे। कभी ब्रिटिश ने इस पर इसको गुलाम बनाया, कभी मुग़ल ने, तो कभी पुर्तगाल ने, यानी अलग-अलग लोगों ने इसको गुलाम बनाया। ठीक है, अलग-अलग लोगों ने आकर के भारत पर राज किया। तो उन्होंने साथ में अपने जहाँ अब जहाँ जैसे फॉर एग्जांपल सेंट्रल एशिया में जैसे अफगानिस्तान है, वहाँ पर अंगूर की वैरायटी थी, तो उन्होंने क्या किया, अंगूर की जो प्लांट है वो ला करके इंडिया में भी रख दिया। इससे क्या हुआ कि इंडिया में यहाँ पर उसका इंट्रोड्यूस हो गया। तो ठीक इसी प्रकार से ये जो Plant Introduction है ये क्या है, बेसिकली अगर किसी ऐसी जगह पर जहाँ पर वो प्लांट नहीं पाया जाता, जैसे फॉर एग्जांपल अंगूर है वो सेंट्रल एशिया में था, ठीक है, इंडिया में इसका अंगूर का प्रोडक्शन नहीं होता था, किसी को नहीं पता था कि अंगूर भी कोई फ्रूट होता है। तो अब यहाँ से उठा करके अंगूर को ला करके किसी भी मेथड से ला करके अब इंडिया में उसको उगाया, उसका प्रोडक्शन करना स्टार्ट कर दिया जाए, यानी फर्स्ट टाइम जब उसको आप इंट्रोड्यूस करोगे तो उसको हम कहेंगे Plant Introduction, राइट। तो I hope आपको Plant Introduction का ये टॉपिक समझ में आ गया हो। अगर नहीं समझ में आया तो अभी आपको और भी समझ में अच्छी तरह से आ जाएगा जैसे जैसे हम कॉन्सेप्ट को क्लियर करेंगे। देखिए Plant Introduction बेसिकली एक प्रोसेस है, ठीक है, एक प्रक्रिया है जिसमें क्या होता है, जो क्रॉप्स प्लांट होते हैं, जैसे कोई भी जीनोटाइप का जो क्रॉप्स प्लांट है या कोई भी प्लांट, ज़रूरी नहीं है, लेकिन हम लोग कंसीडर करते हैं जो हमारे लिए आर्थिक महत्व के हैं, इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस के प्लांट है, उसी को ही हम कंसीडर करते हैं। जैसे कोई क्रॉप प्लांट है वो किसी इन्वायरमेंट में रह रहा है, जैसे मैंने आपको कहा अंगूर का एक ग्रेप्स का जो एग्जांपल दिया, उसका इन्वायरमेंट अलग था, राइट। अब इस इन्वायरमेंट से प्लांट को उठा करके आप किसी दूसरे इन्वायरमेंट में जब ले जाते हैं तो अगर वो उस इन्वायरमेंट को डायरेक्टली एडॉप्ट कर लेता है तब तो उसको हम बोलते हैं प्राइमरी इंट्रोडक्शन, राइट। अगर वो हमें दूसरा कोई मेथड, अगर उसमें कुछ चेंज करना पड़े या कोई डिज़ायरेबल ट्रेट्स उसमें लगाना पड़े उस प्लांट के अंदर, तो ये सेकेंडरी इंट्रोडक्शन कहलाता है। तो ये जो टाइप्स होता है Plant Introduction का, इस बेस पर दो टाइप का, एक प्राइमरी इंट्रोडक्शन, एक सेकेंडरी इंट्रोडक्शन। एक और, एक और तरीका है जिसमें आप इसको यहाँ पर डिफाइन कर सकते हैं। देखिए जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप जो कोई प्लांट की वैरायटी है अगर आप फॉरेन कंट्री से लेकर आ रहे हैं तो उसको हम बोलते हैं एग्जोटिक कलेक्शन, राइट। इसको शॉर्टकट में ईसी से डिनोट किया जाता है। जैसे फॉर एग्जांपल मैक्सिको, जो आज से अगर हम 1960 से पहले की बात करें, जब हरित क्रांति स्टार्ट नहीं हुई थी, राइट दोस्तों, जब हरित क्रांति जो ग्रीन रिवोल्यूशन है वो इंडिया में वो स्टार्ट नहीं हुआ था, तो उस टाइम पर जो गेहूँ थे, जो गेहूँ उगाए जाते थे वो लॉन्ग वैरायटी के थे। हमारी इंडिया कंट्री में जो गेहूँ उगाए जाते थे वो लॉन्ग वैरायटी के थे, ठीक है, लंबे लंबे थे। लेकिन आज के समय में बिल्कुल ड्वार्फ वैरायटी हम उगाते हैं, ठीक है, हाई यील्ड वाले, जिससे कि हमें हाई यील्ड मिल सके। और इसके अलावा दोस्तों यदि सेम कंट्री से ही एक प्लांट को, जैसे फॉर एग्जांपल कोई प्लांट है वो राजस्थान में है, अब हमें उसे लाना है उत्तर प्रदेश में, यानी कंट्री सेम है लेकिन जगह थोड़ी अलग है, स्टेट अलग है, तो हम क्या करेंगे, अगर सेम कंट्री से ही किसी प्लांट को एक जगह से दूसरी जगह ले जाया जाता है जहाँ पर वो प्लांट नहीं उगा है, जैसे फॉर एग्जांपल उत्तर प्रदेश में वो प्लांट नहीं है और राजस्थान में है, तो अगर हम राजस्थान से उस प्लांट को लगा करके डायरेक्टली इंट्रोड्यूस कराते हैं उत्तर प्रदेश में या, या यूपी में, तो इसको कहा जाता है इंडिजिनस कलेक्शन, राइट। तो इस प्रकार से टू टाइप का कलेक्शन होता है। एक तो वो कलेक्शन जो हम बाहर से, विदेश से मंगाते हैं, फॉरेन कंट्री से मंगाते हैं। एक होता है हमारे जो स्वदेश, यानी कि सेम हमारी ही कंट्री है, इंडिया कंट्री है, तो यानी कि अगर सेम कंट्री से लाया जाता है तो उसको कहा जाता है इंडिजिनस कलेक्शन, और अगर फॉरेन कंट्री है तो उसको हम बोलते हैं एग्जोटिक कलेक्शन, ठीक है। इसको आईसी से डिनोट करेंगे, इसको हम ईसी से डिनोट करते हैं, राइट। इसका एक बहुत बड़ा प्रोसीजर है जिसको मैं बताऊंगा, जिसके 5 स्टेप्स हैं। Plant Introduction ऐसे ही नहीं हो जाता कि किसी प्लांट को उठाया और लेकर आ गए और लगा दिया, इसका एक प्रोसीजर होता है, राइट, जिसे मैं आपको डिस्कस करूँगा।
तो यहाँ पर आप डेफिनेशन आप नोट कीजिए, plant introduction is a process of introducing plant. ठीक है, Plant Introduction क्या है? एक प्रोसेस है जिसमें किसी प्लांट को इंट्रोड्यूस कराया जाता है, किसी कोई पर्टिकुलर जीनोटाइप या ग्रुप ऑफ जीनोटाइप हो, फ्रॉम their own environment, यानी एक तो उसी के इन्वायरमेंट से नए इन्वायरमेंट में, राइट। अगर वो नए इन्वायरमेंट को डायरेक्टली एडॉप्ट कर लेता है बिना किसी प्रॉब्लम के, वो सर्वाइव कर लेता है, तो उसको हम क्या कहेंगे? प्राइमरी introduction, राइट। अगर उसमें कुछ चेंज करना पड़े, कोई डिज़ायरेबल ट्रेट्स हमें अपनी तरफ से उसमें लाना पड़े, तो इसको हम क्या कहेंगे, या अपनी तरफ से हम कोई उसमें चेंज करते हैं तो हम इसको क्या कहेंगे? इसको हम बोलेंगे सेकेंडरी introduction. ठीक है, तो Plant Introduction दो टाइप का होता है। एक और एग्जाम्पल मैं आपको समझा देता हूँ, इससे आपको डायरेक्टली अच्छे से समझ में आ जाएगा कि Plant Introduction क्या है। तो देखिए, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि इंडिया में लगभग पहले जो है लगभग 1960 से पहले जो गेहूं की लंबे वाली वैरायटी उगाई जाती थी, ठीक है, जिसे हम बोलते हैं लॉन्ग वैरायटी, जो कि जिसकी हाइट लगभग पाँच से छः फीट तक थी। लेकिन आज के समय में ड्वार्फ वैरायटी उगाई जाती है। वो जो ड्वार्फ वैरायटी है वो कहाँ से लाई गई? वो मैक्सिको से लाई गई। ठीक है, ये जो ड्वार्फ वीट की गेहूँ की जो ड्वार्फ वैरायटी यानी छोटी वाली जो वैरायटी है वो लाई गई मैक्सिको से। और मैक्सिको से जो दो वैरायटी लाई गई, एक का नाम है सोनेरा 64, इसको आप नोट डाउन कर सकते हैं क्योंकि एमसीक्यूज़ में पूछा जा सकता है। दूसरा है लर्मा लर्मा रोजो। ठीक है, ये दो वैरायटीज़ लाई गई। अब ये ड्वार्फ वैरायटीज़ थी और हाई यील्डिंग थी, ठीक है, इनसे जो यील्ड हमें मिला वो ज़्यादा मिल रहा था। तो ये वैरायटीज़ डायरेक्टली मैक्सिको से ला करके जैसे ही इंडिया में लगाया गया तो हमें किसी चेंज करने की ज़रूरत नहीं पड़ी। यानी क्योंकि देखो मैक्सिको का एनवायरनमेंट थोड़ा डिफरेंट अलग है, वहाँ का एनवायरनमेंट अलग है और इंडिया का एनवायरनमेंट थोड़ा अलग है। तो अब यहाँ पर उस वैरायटी को डायरेक्टली यहाँ इंडिया में लगाया गया और ये इस, इस वैरायटी ने इस इंडिया के जो इन्वायरमेंट है इसको अडॉप्ट कर लिया। ठीक है, मैक्सिको में जब था तो ये, वो क्या कहलाएगा, इसका ओन इन्वायरमेंट, यानी उसका खुद का एनवायरनमेंट जो नेचुरल इन्वायरमेंट था। लेकिन अब हम इंडिया में लेकर आए तो उसके लिए एक नया एनवायरनमेंट मिल गया। तो अगर इसने नए एनवायरनमेंट को डायरेक्टली अडॉप्ट कर लिया, यानी ये खुश हो गया कि चलो मैं यहाँ पर खुश हूँ, इस एनवायरनमेंट में मैं सर्वाइव कर सकता हूँ, तो इस तरह के प्लांट को हम क्या कहेंगे, इसको इस तरह के introduction को हम कहेंगे प्राइमरी introduction, राइट। तो ये नाम आपको ध्यान रखना है, ड्वार्फ वीट वैरायटीज़ जो कि मैक्सिको से लाई गई, सोनेरा 64 एंड लर्मा रोजो। इसको आप डिफाइन कर सकते हैं प्राइमरी introduction को। When the introduced variety is well suited to new environment, then it is realized for commercial cultivation without any alteration of genotype is called primary introduction. जैसे फॉर एग्जांपल दोस्तों मैंने आपको कहा कि जब आप सोनेरा 64 और लर्मा रोजो को मैक्सिको से लेकर आए, जहाँ पर उसका एक अलग इन्वायरमेंट था, जहाँ पर उसका अपना इन्वायरमेंट था, अब आप उसे इंडिया पर लेकर आए जहाँ का इन्वायरमेंट अलग है, लेकिन ये दोनों इन्वायरमेंट में बिल्कुल बराबर मात्रा में सर्वाइव कर रहा है, बराबर मात्रा में यील्ड दे रहा है, तो इस तरह के introduction को क्या कहोगे? इस तरह के introduction को हम करेंगे प्राइमरी introduction. ना हमें उसके जीनोटाइप में कोई चेंज करना पड़ा, वो डायरेक्टली वो इन्वायरमेंट इसे सूट कर गया, तो इसलिए इसको हम कहेंगे प्राइमरी introduction, जब कोई चेंज ना लाना पड़े। अब सेकेंडरी introduction क्या होता है इसको भी आप लोग समझ लीजिए और इसके एग्जाम्पल को भी आप याद रखेंगे।
When the introduced variety is subjected to selection or used in hybridization program with a local varieties to get improved varieties with a some new characters introduced called secondary introduction. इसमें क्या होता है, जैसे फॉर एग्जांपल आप कोई मैक्सिको से या कहीं से भी आप एक नए कई एरिया से कोई प्लांट आप लाते हैं, ठीक है, आप इंडिया में लगाते हैं, तो आपने क्या देखा कि वो प्लांट सर्वाइव नहीं कर पाया, उसकी डेथ हो गई, राइट। अब आप क्या करोगे, जब वो सर्वाइव नहीं कर पा रहा है तो अब आप क्या करोगे, उस प्लांट को लाओगे तो अब आप उसमें उसके जीनोटाइप में कुछ चेंज कर सकते हैं, आप उसमें उसका क्रो आप हाइब्रिडाइजेशन करा सकते हैं, उस प्लांट ब्रीडिंग करा सकते हैं, जिसके द्वारा हम क्या करेंगे, उसकी वैरायटीज़ को थोड़ा सा चेंज करेंगे, हम चाहें तो उसमें कुछ इंप्रूवमेंट भी कर सकते हैं। तो अगर हम उसमें कोई भी चेंज कर रहे हैं, चाहे वो हाइब्रिडाइजेशन के द्वारा हो या किसी भी प्रक्रिया के द्वारा, तो इस प्रक्रिया को हम क्या कहेंगे, सेकेंडरी इंट्रोडक्शन। यानी कि अब हम क्या, हमने क्या किया, सबसे पहले उसमें कुछ चेंज किया या किसी दूसरे प्लांट के साथ उस वैरायटी का जो है हमने हाइब्रिडाइजेशन कराया, तब जाकर के हमें जो नई वैरायटी मिली उसका हमने इंट्रोड्यूस करना स्टार्ट कर दिया। तो इस प्रक्रिया को हम कहते हैं secondary introduction. Secondary introduction basically हम जब हमें कुछ डिज़ायरेबल ट्रेट्स चाहिए होते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल अगर हमें जो फ्रूट है उसका साइज बड़ा चाहिए तो हम क्या करेंगे, हम उसमें चेंज करेंगे, हम उस प्लांट के जीनोटाइप में चेंज करेंगे, जिससे कि हमें एक, हम उसके जीन में चेंज करेंगे। हम क्या करेंगे, एक ऐसा जीन इंट्रोड्यूस करेंगे, एक फॉरेन जीन उसमें इंट्रोड्यूस करेंगे जो कि रेस्पॉन्सिबल होगा बड़े साइज के लिए। तो अब क्या होगा, अब जब बड़े साइज को चाहिए तो आपको जीन को इंट्रोड्यूस करना ही पड़ेगा। इससे तब जाकर के हमें जो प्लांट मिलेगा, जो हमें नई वैरायटी मिलेगी, उसे हम क्या कहेंगे, सेकेंडरी इंट्रोडक्शन। ठीक है, अब हमने उसको क्या करा, इंट्रोड्यूस कर दिया और जगह जगह पर लगाना स्टार्ट कर दिया उस प्लांट को, और हमें हाई यील्ड प्राप्त होने लगा। तो इस प्रक्रिया को हम क्या कहेंगे, सेकेंडरी इंट्रोडक्शन, जब आप उसमें कोई चेंज करते हैं। तो प्राइमरी और सेकेंडरी इंट्रोडक्शन में यही बस छोटा सा डिफरेंस होता है कि प्राइमरी इंट्रोडक्शन को आपको कोई चेंज नहीं करना पड़ता, आप डायरेक्टली एक एरिया से दूसरे एरिया पर डायरेक्टली लगा देते हैं। बट सेकेंडरी इंट्रोडक्शन में क्या होता है, जब आप एक एरिया से दूसरे एरिया में लाते हैं तो इन्वायरमेंट का फ़र्क होने की वजह से या किसी भी फ़र्क की वजह से वहाँ पर हमें कुछ ना कुछ उसमें चेंज करना पड़ेगा, वरना वो प्लांट सर्वाइव नहीं कर पाएगा। ठीक है दोस्तों, इसका एग्जाम्पल है जैसे मैक्सिको से लाया गया वीट की एक और वैरायटी है, दो वैरायटी आप नाम लिखेंगे, एक तो कल्याण सोना, एक सोनालिका, राइट। ये दोनों नाम आप याद रखना, कल्याण सोना और सोनालिका। ये जो है आफ्टर सिलेक्शन, जब हमने क्या किया यहाँ पर सबसे पहले हाइब्रिडाइजेशन कराना पड़ा, तब जाकर के ये इंडिया में ये जो हमें, क्योंकि ये हाई यील्डिंग वाले और ड्वार्फ वीट की वैरायटी थी, छोटी वैरायटी जिससे कि हाई यील्ड मिले, तो इस तरह की वैरायटी को उगाने के लिए हमें सबसे पहले उसमें हाइब्रिडाइजेशन कराना पड़ा, ठीक है, सिलेक्शन करना पड़ा, तब जाकर के हमें ये वैरायटी यहाँ पर सर्वाइव कर पाई, राइट। तो आफ्टर सिलेक्शन ओरिजिनल जीनोटाइप में हमने डिजायरेबल जीन का ट्रांसफ़र किया, जिससे कि हमें एक नई वैरायटी मिली। इस प्रक्रिया को हम कहेंगे सेकेंडरी इंट्रोडक्शन। तो I hope you will be understand. Next heading आता है agencies of plant introduction in India. Plant introduction की इंडिया में एजेंसी कौन सी है, ठीक है, क्योंकि ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा कि आखिर इस एजेंसी की स्थापना क्यों करनी पड़ी। देखिए दोस्तों, यहाँ पर नोट डाउन करेंगे, the central plant introduction agency in India, जिसका नाम है N B P G R, shortcut में, और इसकी फुल फॉर्म है national bureau of plant genetic resource. इसके बारे में कई बार शॉर्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा जाता है what is NBPGR, तो ये है national bureau of plant genetic resource. इसका हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है और इसके कई सारे सब स्टेशंस भी हैं, ठीक है। इसके इसके अंडर में कई सारे सब स्टेशंस आते हैं इंडिया में, जैसे शिमला, जोधपुर, अमरावती या कन्याकुमारी जो कि ट्रॉपिकल जोन को रिप्रेजेंट करता है, शिलोंग जो कि नॉर्थ ईस्ट इंडिया को, यानी ये जर्म प्लाज्म के कलेक्शन के लिए रिप्रेजेंट करता है। और इसके अलावा जो अदर एजेंसीज़ हैं, जैसे फॉर एग्जांपल Plant Introduction का काम करती हैं FRI forest research institute या BSI botanical survey of India, इनके बारे में आप लोग पढ़ा ही होगा, आपने बीएससी सेकेंड ईयर में भी पढ़ा है आपने। तो ये सब जो बोटेनिकल गार्डन है कुछ, और कुछ एजेंसीज हैं जो कि Plant Introduction को यहाँ पर, लेकिन मेन जो सेंट्रल है वो है NBPGR, national bureau of plant genetic resource. और यही सब जो पहला प्रोसीजर है यही अनुमति देता है, ठीक है। अगर फॉरेन से कोई भी आप नया कोई प्लांट अगर आप इंडिया में लाना चाहते हो या इंडिया से बाहर जाना चाहता है, तो सबसे पहले जो अनुमति देता है जो वो यही है, ठीक है, अप्रूवल यही देता है NBPGR, national bureau of plant genetic resource. तो अभी आप इसको फटाफट नोट कीजिए। चलिए फ्रेंड्स, फटाफट हेडिंग डालेंगे प्रोसीजर ऑफ Plant Introduction. ये एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है अगर आप एक बीएससी एग्रीकल्चर के स्टूडेंट हैं, क्योंकि बीएससी एग्रीकल्चर के स्टूडेंट के लिए Plant Introduction का ये जो कंप्लीट टॉपिक है ये मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बैकबोन माना जाता है, बुनियाद मानी जाती है, फाउंडेशन माना जाता है, इसलिए आपको अच्छे से समझना होगा। दोस्तों प्रोसीजर का मतलब क्या है, जैसे फॉर एग्जांपल किसी कंट्री के अंदर किसी फ्रूट की एक बहुत अच्छी वैरायटी है और हम चाहते हैं कि वो इंडिया में भी होनी चाहिए, तो हमें एक प्रोसीजर से गुजरना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि हम डायरेक्टली ट्रेन या बस से जाएं या हवाई जहाज़ से जाएं और जाकर के उस वैरायटी को लेकर आएँ और अपने देश में लगा दें, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। हमें एक प्रोसीजर से गुजरना पड़ता है जो कि एक मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रोसीजर है। इसलिए नहीं कह रहा हूँ क्योंकि एग्जाम पेपर में आएगा, इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि ऐसा करने से लाखों लोग किसी कंट्री के भूखे मारे जा सकते हैं। आपकी एक छोटी सी मिस्टेक या फिर आप इसे कहें बड़ी मिस्टेक, इसकी वजह से किसी देश की इकोनॉमी तक डूब सकती है। कैसे मैं कह रहा हूँ, देखिए, जैसे फॉर एग्जांपल आप किसी वैरायटी को किसी दूसरी कंट्री से लेकर आते हैं, हो सकता है कि उसके साथ कोई पैथोजन आ जाए जो कि दूसरी आसपास के जो क्रॉप्स प्लांट है उसको भी नुकसान कर दे, यानी कई भी किसी भी तरह की कोई जंगली वैरायटी भी आप साथ में लेकर आ गए जो कि आसपास के फसलों को नुकसान कर दे। जैसे आपने सुना होगा कि इंडिया में जो टिड्डियों हैं, टिड्डी वगैरह, इन्होंने काफ़ी ज़्यादा क्रॉप्स प्लांट का नुकसान कर दिया था। तो इस तरह से सपोज़ कोई आप पैथोजन लेकर आ जाएँ, कोई इंसेक्ट लेकर आ जाएँ साथ में, तो लोग भूखे मारे जा सकते हैं, क्योंकि जब फसलें ही नहीं रहेगी तो फिर लोग खाएंगे क्या, समझ रहे हो ना। तो इसलिए हमें एक प्रोसीजर के साथ गुजरना पड़ता है, राइट। हर हर कंट्री के अंदर एक एजेंसी है इस काम को करने के लिए, हर कंट्री के अंदर एक एजेंसी है। जैसे साइंटिस्ट, इंडिया के साइंटिस्ट हैं, वो चाहते हैं कि कोई दूसरी वैरायटी जो कि इंडिया में अवेलेबल नहीं है वो अमेरिका में है, तो अमेरिका की जो एजेंसी होगी उस एजेंसी को हम रिक्वेस्ट सेंड करेंगे। और किसके द्वारा रिक्वेस्ट करेंगे, इंडिया की जो हमारी एजेंसी है उसका नाम है national bureau of plant genetic resource, NBPGR।
इसके थ्रू हम रिक्वेस्ट सेंड करेंगे जो कि इंडिया की है, राइट। अब इसी तरह से हर कंट्री की अपनी अपनी एक एजेंसी है, ठीक है। अब देखिए, अब ये एजेंसी क्या करेगी, ये जाकर रिक्वेस्ट सेंड करेगी, फिर वो वैरायटी हमें सेंड कर देंगे, राइट। अब, अब ये जो वैरायटी है, हो सकता है कि हम इसको बाय करें अमेरिका से या एक्सचेंज करें, यानी कि बदले में हम भी एक वैरायटी दें, वो भी हमें वैरायटी देंगे, या फिर गिफ्ट के तौर पर अमेरिका हमें दे सकता है। यानी किसी भी तरीके से बाहर से जो वैरायटी आई, अब इस वैरायटी को अच्छी तरह से डिटेक्ट किया जाता है, कहीं इसमें कोई इंसेक्ट तो नहीं है, इसको अच्छ-, भले इसमें नंबरिंग दी जाती है, इसका सेंटर ऑफ ओरिजिन, इसका मतलब पूरा आइडेंटिफिकेशन किया जाता है, तब जाकर के इसको इंडिया में इंट्रोड्यूस कराया जाता है, राइट। तो इसके पाँच स्टेप्स हैं जिसको आप लिखेंगे। पहला स्टेप्स है, अब जैसे कि मैंने आपको कहा कि प्लांट मटेरियल जो भी हमें वहाँ से मिला, ठीक है, किसी दूसरे कंट्री से, या सपोज ऐसा नहीं है कि सिर्फ दूसरे कंट्री से ही मिले, जैसे हम इंडिया में रहते हैं, इंडिया में जो, अ, राजस्थान है और अब राजस्थान से कोई प्लांट मटेरियल हम चाहते हैं यूपी में भी आए, तो इंडिया यानी कि अ, कंट्री के अंदर भी मामला हो सकता है और बाहर से भी, एग्जोटिक कलेक्शन भी हो सकता है और इंडिजिनस कलेक्शन भी हो सकता है, जैसा कि मैंने आपको बताया था, ठीक है। तो देखिए, सबसे पहला प्रोसीजर है वो है प्रोक्योरमेंट। इसमें क्या होता है, इसमें सबसे पहले अगर हमें कोई वैरायटी चाहिए बाहर की कंट्री से, तो हम क्या करेंगे, रिक्वेस्ट सेंड करेंगे, ठीक है। रिक्वेस्ट किसके थ्रू सेंड करेंगे, NBPGR, हमारी जो एजेंसी है इंडिया की, उसके थ्रू। अब ये क्या करेगा, ये उस जो भी प्लांट मटेरियल हमें मिला हुआ है उसको अच्छी तरह से देखेगा कि ये डिजीज़ फ्री है या नहीं है, या कोई इंसेक्ट तो इसके साथ नहीं है, कोई पैथोजन, कोई निमेटोड, कोई ऐसा तो नहीं है जिसकी वजह से हमें बहुत ज़्यादा हार्मफुल एक्टिविटीज़ हो जाए। तो तब जाकर कि ये एक सर्टिफिकेट देता है जिसे हम बोलते हैं फाइटोसैनिटरी सर्टिफिकेट। ये सर्टिफिकेट इस बात का प्रमाण है, एविडेंस है कि इसमें इस जो, जो, जो भी प्लांट मटेरियल हमें मिला हुआ है, चाहे वो ट्यूबर के फॉर्म में मिले, सीड के फॉर्म में मिले या पूरा प्लांट हमें मिल जाए, तो ये इस बात का एविडेंस है कि इस ये सर्टिफिकेट की इसमें जो है किसी भी तरह का पैथोजेंस या डिजीज़ नहीं है, राइट। दूसरा पॉइंट है क्वारंटाइन, ठीक है। प्रोक्योरमेंट के बाद जो दूसरा प्रोसीजर है वो है क्वारंटाइन। क्वारंटाइन ये जो वर्ड है कोई आपके लिए नया नहीं है, क्योंकि आप लोग कोविड से गुजर चुके हैं। क्वारंटाइन का मतलब आप लोग अच्छी तरह से जानते हैं। क्वारंटाइन में जैसे कि कोई भी प्लांट मटेरियल है उसको रखा जाता है, उसको डिटेक्ट किया जाता है अच्छी तरह से, कोई इंसेक्ट या निमेटोड्स या कोई वीड उसके साथ नहीं है, कोई वाइल्ड वीड जो हमारे आसपास के पता लगा हमने इस कहीं किसी खेत में इसको लगा दिया और साथ में जो आसपास की फसलें हैं उनके लिए वो नुकसान हो, तो काफ़ी ज़्यादा हम मतलब वहाँ पर हम सिमिलरिटीज़ डिसिमिलरिटीज़ सब कुछ चेक करते हैं, राइट। उसमें हम देखते हैं। फिर उसके बाद थर्ड जो प्रोसीजर है वो है कैटलॉगिंग। इसमें हम किसी भी प्लांट मटेरियल को एक नंबर देते हैं जिसे हम बोलते हैं असेशन नंबर, ठीक है, और प्रीफिक्स में हम लगा देते हैं ई सी आई सी या ई डब्ल्यू। अब आप लोग सोच रहे हैं ई सी आई सी क्या है, जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बता दिया था, अगर वो एग्जोटिक कलेक्शन है यानी किसी इंडिया से किसी दूसरे देश से है, ठीक है। अब जैसे फॉर एग्जांपल अफगानिस्तान से कोई कलेक्शन आ रहा है या तालिबान से आ रहा है या कोई भी कंट्री है उससे कोई कलेक्शन आ रहा है कि कोई प्लांट मटेरियल हमें सेंड किया जा रहा है, तो हम वहाँ पर ईसी लगाएंगे। ईसी इस बात को डिनोट कर रहा है कि ये कोई आउट ऑफ इंडिया से, यानी इंडिया के बाहरी किसी दूसरे कंट्री से आ रहा है, तो उसको हम कहते हैं एक्सोटिक कलेक्शन। अब उसके बाद अगर इंडिया के अंदर किसी एक राज्य से दूसरे राज्य तक पहुंचाया जा रहा है तो इसको बोला जाता है इंडिजिनस कलेक्शन। और अगर वो वाइल्ड स्पीसीज है या वाइल्ड वैरायटी है या वाइल्ड चीज़ है तो उसको हम क्या कहेंगे? अगर जंगली प्रजाति है तो उसको हम बोलेंगे इंडिजिनस वाइल्ड, यानी कि हम I W का भी साइन वहाँ पर लगा देंगे, ठीक, प्रीफिक्स में, ठीक। और यहाँ पर और भी चीज़ें मेंशन की जाती हैं, ई सी, आई सी और ई डब्ल्यू के अलावा और भी चीज़ें हैं मेंशन की जाती हैं जिसमें लिखा जाता है कि कौन सी वैरायटी है, राइट, और स्पीसीज का नाम क्या है, इसका सेंटर ऑफ ऑरिजिन क्या है, यानी कहाँ पर उत्पन्न हुई, मेन जो इसका उद्गम केंद्र है, जो ऑरिजिन सेंटर है वो कहाँ पर है, राइट। ये सब कैटलॉगिंग के अंदर देखा जाता है। उसके बाद जो फोर्थ प्रोसीजर है वो है इवैल्यूएशन। इवैल्यूएशन में क्या होता है, some collection that are not adapted initially become adopted. देखिए होता क्या है बेसिकली, जैसे आप लोग किसी बाहर से कोई वैरायटी लेकर आए इंडिया में, अब वो वैरायटी अगर आपने सपोज पूरी तरह से सभी प्रोसीजर से आप आपने कंप्लीट कर लिया और आप गए खेत में लगाने के लिए, लेकिन वहाँ के इन्वायरमेंट को वो अडेप्ट नहीं कर पाया। हो सकता है कि जहाँ पर वो पहले था, जहाँ पर उसका नेचुरल, जहाँ पर वो उगा था, वहाँ पर एक अच्छा इन्वायरमेंट था जो उसके लिए अनुकूल था, ठीक। अब आप लेकर आए इंडिया में जहाँ पर उसके लिए जो वातावरण है, जो इन्वायरमेंट है वो बिल्कुल भी अनुकूल नहीं है, प्रतिकूल है। तब इस कंडीशन में हम उसको क्या करते हैं, उसको हम अनुकूल बनाते हैं, राइट। हम उसकी कई तरह से जिसको, इस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, जिसमें अनुकूल किसी प्लांट को रहने के लायक या अनुकूल बनाया जाता है ताकि इन्वायरमेंट पूरी तरह से उसके लिए अनुकूल फेवरेबल कंडीशन में आ जाए, इसको कहा जाता है एक्लिमेटाइजेशन, ठीक है। अब इसमें क्या होता है एक्लिमेटाइजेशन में, which depend of mode of pollination, इसमें हम किसी अपने जो रिलेटिव प्लांट्स है या crops प्लांट है उससे इसका पॉलिनेशन कराते हैं, जेनेटिक वेरिएबिलिटी चेक करते हैं, लाइफ साइकिल की ड्यूरेशन उसमें देखते हैं, यानी कि ये सारी प्रोसीजर उसमें करते हैं जिससे कि अब वो प्लांट है वो अब यहाँ पर अनुकूल हो चुका है, यहाँ पर रहने के लिए लायक हो चुका है, राइट, अब वो यहाँ पर सर्वाइव कर सकता है। तो इस प्रोसीजर को कहा जाता है इवैल्यूएशन, ठीक। लास्ट प्रोसीजर होता है मल्टीप्लिकेशन और डिस्ट्रीब्यूशन। इसमें क्या होता है, फाइनली जिसने रिक्वेस्ट सेंड किया था वो चाहे इंडिया के साइंटिस्ट रिसर्च के लिए सेंड, सेंड करे या कोई इंडिया का फार्मर है वो, वो हमें सेंड करे, तो फाइनली हम क्या करते हैं, उसको वो प्लांट मटेरियल प्रोवाइड कर देते हैं। अब ये खेतों में लगाया जाता है और तब जा कर के हम उससे हाई यील्ड हमें मिल जाएगा। मतलब कि जो भी हम चाहते थे, जिसने भी इसको रिक्वेस्ट किया था कि हाँ हमें ये वैरायटी चाहिए दूसरे कंट्री में अवेलेबल है, वो हमें मिल जाती है, राइट, उसको डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाता है। तो ये था प्रोसीजर Plant Introduction का, राइट।
अब इसके कुछ मेरिट और डीमेरिट पॉइंट भी है। डीमेरिट तो मैं मैं कहना गलत समझूंगा क्योंकि अब जो ये जो प्रोसीजर हमने फॉलो किया इसमें सारे डीमेरिट पॉइंट निकल जाएंगे, ठीक है। तो फिर भी आप नोट डाउन करेंगे एग्जाम पेपर में मेरिट और डीमेरिट पॉइंट आप पूछे जा सकते हैं। मेरिट पॉइंट ये है कि provide entirely a new crop plant. अब जैसे फॉर एग्जांपल किसी कंट्री, कोई ऐसी कंट्री है जहाँ पर आम के पेड़ नहीं है, आम की एक भी वैरायटी नहीं है, तो वो हमें इंडिया में हमें पता है कि भाई आम की कई सारी वैरायटीज़ हैं, तो वो क्या करेगा, इंडिया को रिक्वेस्ट सेंड करेगा, हमारी एजेंसी को उससे कॉन्टैक्ट करेगा और कहेगा भाई हमें भी आम की जो बेहतर वैरायटीज़ है वो हमें प्रोवाइड कर दीजिए। तो हम भी उससे, अब उसकी कंट्री में अगर उस बहुत अच्छी वैरायटी होगी तो हम क्या करेंगे, हम भी कहेंगे चलो ठीक है हम आपको ये वैरायटी सेंड करते हैं, आप हमें दूसरी वैरायटी फ्रूट की सेंड कर दीजिए। तो इस तरह से ये प्रोसेस कहला जाता है एक्सचेंज। यहाँ पर हमने एक्सचेंज किया, ठीक है। और कई बार ऐसा होता है कि हो सकता है कि उस कंट्री के पास कोई ऐसी वैरायटी ना हो या फिर वो वही वैरायटीज़ हो जो हमारे पास ऑलरेडी अवेलेबल हैं, तो वो हमें इस बात के लिए कुछ पैसा देगा, यानी जो भी हमारा चार्ज होगा हम उसको कट करेंगे, यानी हम क्या करेंगे उस वैरायटी को उसके पास पहुंचा देंगे। तो एक तरीके से हमें क्या मिल रहा है, एक नए क्रॉप्स प्लांट मिल रहे हैं जो हमारे लिए इकोनॉमिक वैल्यू के हैं, ठीक है। दूसरा पॉइंट, मोस्ट क्विक और इकोनॉमिकल मेथड। ये एक मोस्ट मतलब बहुत जल्दी एक प्रक्रिया है जिसके ज़रिए हम किसी भी प्लांट को बहुत जल्द से जल्द किसी दूसरे कंट्री से अपने कंट्री में उस प्लांट वैरायटी को उगा सकते हैं। तीसरा पॉइंट, हमें हाई यील्ड मिल सकता है। इससे हमें जो है यील्ड जो है मतलब कि ज़्यादा से ज़्यादा किसी चीज़ को प्राप्त करना हाई यील्ड में मिल जाएगा और सुपीरियर वैरायटीज़ भी हमें मिल जाती हैं इसके ज़रिए। और साथ में जो Plant Introduction है, ये आपको नोट डाउन करना है, एमसीक्यूज में पूछा जा सकता है, backbone of agriculture, right. Demerit point क्या है दोस्तों? डीमेरिट पॉइंट में ये था कि जैसे फॉर एग्जांपल कई सारी, जैसे आप लोग कहीं से कोई प्लांट लेकर आए और इंडिया में और आपने जाकर लगा दिया और साथ में उसके साथ कई सारे वीड्स आ गए साथ में, जैसे कि आर्जीमोन। आर्जीमोन मतलब ये सारी विदेशी वीड्स थी जो इंडिया में नहीं थी, लेकिन हमने जो बाहर से जो क्रॉप्स प्लांट लेकर आए उनके साथ ही ये भी आ गई, राइट। जैसे फॉर एग्जांपल इकोरिया लेंटेलाटा, इकोरिया लेंटेना, ये मतलब ये कुछ ऐसी वीड्स हैं जो विदेश में थी लेकिन हमारे इंडिया में भी आ गई, जिसकी वजह से हमें काफ़ी सारा नुकसान हुआ। तो इसलिए कई सारे मतलब कि वीड्स आ गए साथ में, और साथ में फंगल डिजीज़ जैसे कि लेट ब्लाइट ऑफ पोटैटो। जब अब आलू हमारे इंडिया का नहीं है लेकिन जब आलू को लाया गया तो साथ में ये बीमारी भी आ गई, late blight of potato, flat smut of wheat, coffee rust, यानी कुछ बीमारियां भी आ गई। और दोस्तों इन बीमारियों के अलावा कुछ इंसेक्ट और पेस्ट भी क्रॉप्स प्लांट के साथ भारत में एंट्री कर गए, जैसे पोटैटो का ट्यूबर मोथ है एंड वोली एफिज ऑफ एप्पल, यानी कुछ ऐसे पेस्ट और इंसेक्ट आ गए जो हमारे लिए हार्मफुल, जो हमारी क्रॉप्स जो फसलें हैं उनको नुकसान पहुंचाते हैं। तो इस प्रकार से हमने मेरिट और डीमेरिट पॉइंट्स को भी कवर किया है और ये था procedure of plant introduction. Plant introduction के टॉपिक में सिर्फ इतना ही। अगर आपको कोई ऐसा लगता है कि कोई टॉपिक छूट गया है तो आप लोग कमेंट करके बता सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको कोई और भी टॉपिक चाहिए तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। बाय बाय, टाटा।